Good morning my dear student, myself Alok, welcome to my channel. Student, हम डिस्कस कर रहे थे क्लास ट्वेल्थ का first chapter that is solution. मुझे उम्मीद है कि आप सभी ने सॉल्यूशन से रिलेटेड सारे वीडियोस देख लिए होंगे। अगर आप में से अभी भी किसी ने नहीं देखे तो आप पहले उसको देख लीजिएगा। क्लियर? तो स्टूडेंट, हमने पार्ट सिक्स और पार्ट सेवन में RAOULT'S LAW को डिस्कस किया था। तो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं RAOULT'S LAW से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स। करेक्ट? तो एक एक करके उसको डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन है स्टूडेंट, फर्स्ट क्वेश्चन है, ten gram of water is introduced in ten litre evacuated vessel at seventy seven degree Celsius. What mass of water will be present in the liquid when equilibrium will be established? Vapor pressure of water at 77 degree Celsius is 350 mm, correct? तो हो क्या रहा है स्टूडेंट, यहाँ पे एक आपने इवैक्यूएटेड वेसल ले रखा है, खाली वेसल है, क्लोज्ड, उसमें हमने 10 ग्राम क्या वाटर डाल दिया, राइट? और इसका टेम्परेचर कितना मेंटेन किया हुआ है, 77 डिग्री सेल्सियस, राइट? तो जैसे ही आप वाटर इसके अंदर डालेंगे तो कुछ वाटर क्या करना शुरू हो जाएगा, वेपोराइज करना शुरू करेगा। और वेपोराइजेशन कब तक होगा स्टूडेंट, क्या मुझे बता सकते हैं? तब तक होगा जब तक कि लिक्विड और वेपर इक्विलिब्रियम में ना आ जाए। और जब वेपर लिक्विड इक्विलिब्रियम में ना आ जाएँगे तो उस टाइम के प्रेशर को हम क्या कहेंगे, vapour pressure of water, correct? तो स्टूडेंट हमें क्या निकालना है, हमें ये निकालना है कि कितना लिक्विड वेपोराइज कर जाएगा to maintain a, to achieve a vapour pressure at 77 degree Celsius. और वो वेपर प्रेशर गिवन है, कितना है, 350 M M of H G, correct? तो हमें क्या इस कंटेनर का वॉल्यूम पता है 10 लीटर, हमें इसका टेम्परेचर पता है 77 डिग्री सेल्सियस, उसको केल्विन में चेंज कर लेंगे, 273 से ऐड कर देंगे तो 350 केल्विन हो जाएगा टेम्परेचर, करेक्ट? हमें प्रेशर पता है इस वेसल का 350 M M of H G. तो हम यहाँ पे गैस लॉ लगाएँगे, आइडियल गैस इक्वेशन लगाएँगे to calculate the weight of vapour, correct? तो हमने लगा दिया P V is equal to क्या यूज़ किया, एन आर टी। तो P V is equal to W upon M R T, moles को हमने वेट अपॉन मॉलिकुलर वेट ले दिया। यहाँ से वेट हमने लिखा P V M upon R T, सभी की वैल्यूज़ डाल दी। याद रखेंगे स्टूडेंट, आपको जो वेपर प्रेशर है वो एम एम में गिवन है, तो आप उसको कन्वर्ट कर लेंगे किसमें, एटमॉस्फेयर में। तो 350 अपॉन 760 तो प्रेशर हो गया। वॉल्यूम 10 लीटर है स्टूडेंट, मोलर मास कितना है 18, टेम्परेचर 350 केल्विन और आर की वैल्यू है 0.08, करेक्ट। तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो हमें जो वेट मिलेगा वो कितना मिलेगा, 3 ग्राम मिलेगा, correct. So 3 gram of liquid will vaporise from 10 gram to achieve an vapour pressure of 750 M M of H G, correct. इतना वेपर प्रेशर अचीव करेगा, क्लियर। तो रिमेनिंग लिक्विड कितना हो जाएगा स्टूडेंट, 10 ग्राम आपने लिया था, 3 ग्राम तो वेपोराइज कर गया 350 वेपर प्रेशर मेंटेन करने के लिए, तो बचा कितना रह गया, रिमेनिंग कितना हो गया, 10 माइनस थ्री is equal to कितना, 7 ग्राम, करेक्ट। यहाँ पे स्टूडेंट एक एजम्पशन ले रहे हैं हम, जो रिमेनिंग लिक्विड है that is 7 ग्राम, उसका हम वॉल्यूम क्या कर रहे हैं, नेग्लेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि इसका वॉल्यूम बहुत कम है as compare to volume of the container, correct. Clear student, right. तो अब हम सेकंड क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। सेकंड क्वेश्चन क्या है student, if vapour pressure, if total vapour pressure of a binary solution is 150 x1 plus 200 x2, where x1 and x2 are mole fraction of component 1 and 2, the correct option is or are. हमें इक्वेशन दे रखी है RAOULT'S LAW की और हमें करेक्ट स्टेटमेंट पूछा हुआ है क्या होगा, राइट। तो इक्वेशन क्या है स्टूडेंट, इक्वेशन है P T equal to 150 x one plus 200 x two, correct. तो यहाँ पे आप मुझे बता सकते हैं पी वन नॉट कितना होगा स्टूडेंट, 150, और जो पी टू not होगा वो कितना होगा, 200। तो हम यहाँ से कह सकते हैं जो पी टू not है वो बड़ा है किससे, पी वन not से। इसका मतलब क्या है, जो सेकंड का वेपर प्रेशर ज़्यादा है फर्स्ट से, तो जो सेकंड लिक्विड होगा वो मोर वॉलेटाइल होगा किससे, फर्स्ट लिक्विड से। तो आइए अब ऑप्शन चेक करते हैं। फर्स्ट ऑप्शन कहता है student component 1 is more volatile than component 2, नहीं है, इनकरेक्ट है। कंपोनेंट 2 मोर वॉलेटाइल है किससे, कंपोनेंट 1 से, क्योंकि कंपोनेंट 2 का वेपर प्रेशर ज़्यादा है कंपोनेंट 1 से। तो सेकंड ऑप्शन करेक्ट है, component 2 is more volatile than component 2, clear. एक और बात आपको स्टूडेंट ये प्रीवियस वीडियो मैंने बताई थी कि जो पीटी होगा वो हमेशा P1 और P2 के बीच में होगा, तो जो छोटा होगा उससे बड़ा होगा, that is 150 से बड़ा होगा, पी वन नॉट से बड़ा होगा, और पी टू not से क्या होगा, छोटा होगा। तो टोटल प्रेशर 200 M M of H, two hundred M M of H G से कम होगा और 150 M M of H G से ज़्यादा होगा। इसका मतलब जो वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन है वो लेस देन कंपोनेंट 2 होगा और vapour pressure of solution greater than pure component one होगा, ठीक है। तो आइए ऑप्शन चेक करते हैं। तो थर्ड ऑप्शन कहता है vapour pressure of solution is less than pure component two, ये ऑप्शन करेक्ट है क्योंकि उसका 200 से कम आएगा। Vapour pressure of solution greater than component one है, ये ऑप्शन भी सही है क्योंकि वेपर प्रेशर जो सॉल्यूशन का वो 150 से ज़्यादा आएगा। नेक्स्ट ऑप्शन है ई ऑप्शन है vapour pressure of pure component one is 150, option सही है। Vapour pressure of pure component two is 200 M M, वो भी सही है, राइट। तो ऑप्शन ए को छोड़ के बाकी सारे ऑप्शंस क्या हैं, करेक्ट है। यहाँ पे आप मेंशन कर लीजिएगा student, vapour pressure of pure component one and vapour pressure of pure component two. मैंने यहाँ पे प्योर नहीं लिखा हुआ है तो आप मेंशन कर लीजिएगा, करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है student, mixture of volatile component A and B has total vapour pressure is equal to 254 minus 109 X A, correct, where X A is mole fraction of A in the mixture, calculate P naught A and P naught B. इस बार हमें P naught A P naught B निकालना है और हमें टोटल वेपर प्रेशर की इक्वेशन दे रखी है 254 माइनस 119 एक्स ए, क्लियर। तो बहुत ही आसान है स्टूडेंट ये करना। पी टी इक्वल टू क्या है, पी टी इक्वल टू होता है P A naught X A plus P naught B X B. Equation हमें किसके टर्म्स में दे रखी है स्टूडेंट, एक्स ए के टर्म्स में, तो इसको हम पहले एक्स ए के टर्म्स में लिखते हैं। तो P naught A X A plus P naught B into one minus X A, correct. तो इसको हम जब रीअरेंज करेंगे तो हमें इक्वेशन मिलेगी P naught B minus of minus of P naught B minus P naught A into X A, clear. तो इक्वेशन को हमने बिल्कुल वैसे ही अरेंज कर लिया जैसा इक्वेशन हमें गिवन है क्वेश्चन में। अब इन दोनों इक्वेशन के कोफिशिएंट्स को हम इक्वेट कर देंगे तो हमें पी नॉट ए और पी नॉट बी मिल जाएगा, करेक्ट। तो यहाँ पे वही लिखा हुआ student, P T equal to P naught A X A plus P naught B X B. Next equation P naught X A plus P naught B one minus X A. Next है P naught B plus P naught A minus P naught B into यहाँ पे एक्स ए नहीं लिखा है तो आप लिख लीजिएगा, करेक्ट। तो माइनस साइन जब कॉमन लेंगे तो इक्वेशन क्या बनेगी, P T equal to P naught B minus P naught B minus P naught A into X A, correct. अब ये इक्वेशन बिल्कुल वैसे ही है, सिमिलर है जैसे इक्वेशन किस फॉर्म में गिवन है, क्वेश्चन में गिवन है, राइट। इसका मतलब अब हम कोफिशिएंट को इक्वेट कर सकते हैं। तो पी नॉट बी जो स्टूडेंट होगा वो किसके बराबर होगा, 254 के बराबर, और P naught A minus P naught B को क्या लिख सकते हैं, 119। तो पी नॉट बी की जब वैल्यू डालेंगे तो पी नॉट ए कितना मिलेगा, 135 टॉर, करेक्ट। तो यहाँ पे हमने क्या किया, जिस फॉर्म में इक्वेशन गिवन थी उस फॉर्म में ही हमने RAOULT'S LAW की इक्वेशन को कन्वर्ट कर दिया और दोनों के कोफिशिएंट्स को क्या कर दिया, इक्वेट कर दिया। उससे हमें क्या मिला, पी नॉट ए और पी नॉट बी मिल गया, करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है student, two liquid X and Y forms ideal solution, the mixture has vapour pressure of 400 mm at 300 Kelvin when liquid is in molar ratio one is to one and vapor pressure is 350 mm when liquid is with molar ratio of one is to two. Calculate the vapor pressure of two liquid X and Y. Clear? तो क्वेश्चन क्या कहता है स्टूडेंट, एक बार हमने दो लिक्विड को एक्स वाई को मोलर रेशो में लिया वन इज टू वन का, तब जो वेपर प्रेशर सॉल्यूशन का आया वो आया 400, पी टी कितना है 400। अगली बार हमने मोलर रेशो लिया वन इज टू टू का, तो टोटल प्रेशर जो आया वो आया 350 M M of H G, correct. हमें क्या निकालना है, पी नॉट एक्स और पी नॉट वाई निकालना है। प्योर लिक्विड एक्स और वाई का वेपर प्रेशर निकालना है, that is P naught value निकालनी है एक्स की और पी नॉट वैल्यू निकालनी है किसकी, वाई की, करेक्ट। तो कैसे सॉल्व करेंगे स्टूडेंट हम, हमें जब पहली बार मोलर रेशो गिवन है एक्स और वाई का तो वो गिवन है वन इज टू वन का, करेक्ट। इसका मतलब जो एक्स का मोल फ्रैक्शन आएगा वो कितना आएगा, वन इज टू टू, जो वाई का मोल फ्रैक्शन आएगा वो कितना आएगा, वन इज टू टू। तो हम इक्वेशन लिखेंगे 400 is equal to P naught X into X mole fraction of X that is one by two plus P naught Y into mole fraction of Y that is one by two. तो यहाँ से जब सॉल्व करेंगे तो हमें इक्वेशन मिलेगी P naught one plus P naught two is equal to eight hundred, correct. Second जब हमने सेकंड टाइम हमने क्या मोलर रेशो कितना लिया था एक्स और वाई का, मोलर रेशो गिवन था वन इज टू टू का। इसका मतलब हमें एक्स का जो मोल फ्रैक्शन मिलेगा वो कितना मिलेगा वन बाय थ्री, और जो वाई का मोल फ्रैक्शन मिलेगा टू बाय थ्री। तो हमें सेकंड इक्वेशन मिल जाएगी three fifty into P naught one by three plus P naught two into two by three, correct. तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो हमें इक्वेशन मिलेगी P naught plus two P naught is equal to one fifty, correct. तो हमारे पास दो इक्वेशन है और दो वेरिएबल है, हम इनको दोनों को सॉल्व कर लेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, पी वन नॉट या पी नॉट एक्स की वैल्यू और पी नॉट वाई की वैल्यू, करेक्ट।
तो इक्वेशन क्या है, P one naught plus P two naught, first equation थी 800, सेकेंड इक्वेशन थी P one naught plus two P naught, two P T naught is equal to 1050। तो हम सेकेंड इक्वेशन को फर्स्ट से माइनस कर देंगे तो हमें पी टू नॉट मिलेगा कितना, 250, और उसको फर्स्ट इक्वेशन पुट कर देंगे तो हमें पी वन नॉट कितना मिल जाएगा, 550। करेक्ट, क्लियर स्टूडेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है student, at 80 degree Celsius the vapour pressure of pure liquid is 550 M M and pure liquid is 1000 M M. दोनों प्योर लिक्विड के हमें पी नॉट की वैल्यू गिवन है, ए की गिवन है 550 और बी की गिवन है 1000। If a mixture of solution A and B, if a mixture of solution A and B boils at 80 degree Celsius and 1 atm pressure, then amount of A in the mixture will be, correct. तो हमने क्या किया, इन दोनों लिक्विड का सॉल्यूशन बनाया और ये जो बॉयल हुआ सॉल्यूशन वो 80 डिग्री पे बॉयल हो रहा है और उस टाइम का जो प्रेशर है वो कितना है, 1 एटीएम प्रेशर। तो मुझे आप बता सकते हैं 80 डिग्री पे जो ये बॉयल हो रहा है तो उस समय का जो वेपर प्रेशर होगा वो कितना होगा 80 डिग्री पे। तो 80 डिग्री पे वेपर प्रेशर कितना होगा, 1 एटीएम, मतलब वेपर प्रेशर कितना होगा स्टूडेंट, 760, क्योंकि सॉल्यूशन जो बॉयल हो रहा है वो किस पे हो रहा है, 80 डिग्री पे, और 80 डिग्री पे जो वेपर प्रेशर है सॉल्यूशन का वो कितना गिवन है, 1 एटीएम। इसका मतलब जो वेपर प्रेशर है वो गिवन है आपको 760 M M of H G. तो total pressure at 80 degree Celsius of solution is given as 760 M M of H G या 1 एटीएम, करेक्ट। हमें दोनों की पी नॉट की वैल्यू गिवन है, पी नॉट ए की और पी नॉट बी की वैल्यू गिवन है। हमें सिर्फ क्या निकालना है, मोल फ्रैक्शन निकालना है एक्स ए को, करेक्ट। तो क्या होगा, P T equal to P naught B plus P naught A minus P naught B into X A. यहाँ पे RAOULT'S LAW को हमने लिखा है in terms of X A, value डाल देंगे स्टूडेंट। पी टी की value 760, P not be की value 1000, P naught A 550 minus 1000 into X A. Solve करेंगे तो एक्स ए की वैल्यू कितनी आएगी, 0.5, मतलब 50 मोल परसेंट क्या है ए, तो बी भी कितना होगा, 50 मोल परसेंट होगा, करेक्ट। क्लियर स्टूडेंट। स्टूडेंट यहाँ पे एक बात बताना चाहता हूँ, यहाँ पे लिखा हुआ है इस क्वेश्चन में जो मैं भूल गया था, two liquid X and Y forms ideal solution. Student ideal solution वो होता है जो RAOULT'S LAW को ओबे करता है, करेक्ट, क्लियर। तो बाद में हम डिस्कस करेंगे इसको लेटर ऑन, राइट। बस अभी इतना याद रखिए, आइडियल सॉल्यूशन वो होता है जो RAOULT'S LAW को क्या करता है, ओबे करता है, करेक्ट। तो किसी भी क्वेश्चन में अगर आइडियल सॉल्यूशन आता है तो आप ideal solution is a solution which obeys RAOULT'S LAW, correct.
लास्ट क्वेश्चन है student, an aqueous solution containing 28% by weight of liquid A, molecular weight is given 140, has vapor pressure of 0.2 bar at 37 degree Celsius. Calculate vapor pressure of pure liquid. Pure liquid का वेपर प्रेशर निकालना है। Vapor pressure of water is given at 37 degree Celsius is 0.1 bar, correct. इसमें हमने स्टूडेंट एक्वस सॉल्यूशन बनाया लिक्विड ए का। एक्वस का मतलब पानी के अंदर, तो ए को हमने डिसॉल्व किया किसके, वाटर के अंदर, तो इसका मतलब हमें जो सॉल्यूशन है वो लिक्विड प्लस किसका है, वाटर का है। लिक्विड को यहाँ कंपोनेंट 1 बोल रहे हैं, वाटर को हम कंपोनेंट 2 बोल रहे हैं, आप कुछ भी बोल सकते हैं, राइट। तो लिक्विड 1 का हमें वेट गिवन है 28 ग्राम, सॉरी वेट परसेंट गिवन है 28%। तो अगर डब्ल्यू वन ट्वेंटी एट ग्राम होगा तो डब्ल्यू टू कितना हो जाएगा, वेट ऑफ वाटर कितना हो जाएगा, हंड्रेड माइनस ट्वेंटी एट कितना हो जाएगा, 72, करेक्ट। तो 100 ग्राम में से 28 ग्राम किसका है, लिक्विड है, तो बचा हुआ जो 72 ग्राम है वो क्या होगा, वाटर होगा, करेक्ट। तो हमें दोनों के वेट पता है, दोनों का क्या हमें पता है, मॉलिक्यूलर वेट पता है, तो हम मोल फ्रैक्शन निकाल सकते हैं, N one upon N one plus N two. तो यहाँ मैंने मोल फ्रैक्शन ही निकाला हुआ है, twenty eight upon one fif forty, क्योंकि मोलर मास गिवन है लिक्विड का, upon twenty eight upon one fifty plus seventy two upon eighteen, water का मॉलिकुलर एटीन। तो जब सॉल्व करेंगे तो हमें कितना मिलेगा, मोल फ्रैक्शन पॉइंट ज़ीरो फोर एट। तो हमें गिवन क्या क्या स्टूडेंट, हमें टोटल प्रेशर गिवन है सॉल्यूशन का point two bar at thirty seven degree Celsius, water का वेपर प्रेशर गिवन है point one bar at thirty seven degree Celsius. हमें निकालना क्या है, पी वन नॉट निकालना है। तो इक्वेशन लगा देंगे RAOULT'S LAW की, P T equal to P one naught X one plus P two naught X two, correct. तो यहाँ पे हमें एक्स वन निकालना है, तो हम एक्स वन के टर्म्स में इक्वेशन लिख देंगे, P T equal to P one naught X one, sorry हमने एक्स वन निकाला था तो हम इस इक्वेशन को एक्स वन के टर्म्स में लिख देंगे, P T equal to P one naught X one plus P two naught into one minus X one. अब हमें एक्स वन भी पता है, पी टी भी पता है, पी टू नॉट भी पता है, सिर्फ क्या नहीं पता, पी वन नॉट नहीं पता है। तो इस इक्वेशन में हम डाल देंगे, पुट कर देंगे इक्वेशन को, तो हमें आंसर क्या मिलेगा, P one naught, P one naught कितना हो जाएगा, point two point one eight bar, correct student, right. तो यहाँ पे वेट परसेंट गिवन था, वेट परसेंट से हमने क्या निकाला, वेट निकाला पहले, वेट से हमने मोल फ्रैक्शन निकाला, और मोल फ्रैक्शन के बाद हमने RAOULT'S LAW निकाल के, RAOULT'S LAW अप्लाई करके हमने वेपर प्रेशर निकाल दिया प्योर लिक्विड वन का, करेक्ट। तो I hope आपको अभी आज का वीडियो लेक्चर क्लियर हुआ होगा, राइट। हमने आज काफ़ी क्वेश्चन डिस्कस किए रिगार्डिंग RAOULT'S LAW। अब आप स्टूडेंट RAOULT'S LAW से रिगार्डिंग आपको कहीं भी क्वेश्चंस मिलते हैं तो आप इसके क्वेश्चन कर सकते हैं, बट RAOULT'S LAW के क्वेश्चन अभी आप उसके मत ट्राई करिएगा जिसमें वेपर फेस की कंपोजिशन पूछी हुई होगी। अभी तक हमने RAOULT'S LAW में वेपर फेस की कंपोजिशन का फॉर्मूला डिराइव नहीं किया है, तो उसके क्वेश्चन आप अवॉइड कीजिएगा। अभी अभी आप सिर्फ कंपोजिशन ऑफ लिक्विड फेस में जहाँ पे गिवन है उसके क्वेश्चन आप RAOULT'S LAW के ट्राई कर सकते हैं, और मुझे उम्मीद है कि आपसे सारे क्वेश्चन अब हो जाएंगे। करेक्ट? Thank you student.